हाय फ्रेंड, नमस्कार, मैं एनके जी महाराज सागर भाई। <clears throat> चलिए फ्रेंड, कई लोग कह रहे थे गुरुजी haldi se Vashikaran करता है, दूसरे गुरुजी ने बताया मुझे, और भी देखते हैं कि haldi se Vashikaran होता है, आपने haldi se Vashikaran, अ, मंत्र नहीं बताया। तो, अ, फ्रेंड, कहने के ऊपर मैं बताता हूँ आदमी को, ये haldi se Vashikaran के बारे में आज आप, आप लोगों को बताएंगे। और हल्दी हर जगह मिल जाता है फ्रेंड, बहुत ऐसे चीज हम वशीकरण के बारे में बताएं, एक से एक वशीकरण के बारे में बताएं हमने। जैसे दुनिया में भगवान अनेक हैं, सबको अलग अलग रूप से पूजते हैं, वही दुर्गा काली के रूप में है, वही माँ मनुषा है, तो, अ, भगवती है, कितने प्रकार की सरस्वती है, कितने देवी हैं, उमा है, भवानी है, कितने हैं, नाम अनेक हैं, काम देवी तो वही है। उसी प्रकार वशीकरण तो अनेक हैं, लेकिन नाम तो वशीकरण है, वही काम है, वश में करना है ना। रास्ते अलग है, अलग अलग गुरुओं के अलग अलग मत से अलग अलग विधि, जड़ी बूटी, फलना डगना, छीटने छाटने, अलग अलग, अ, चीज होते हैं फ्रेंड। वशीकरण एक, नाम वही, काम क्या, वशीकरण करना। लेकिन, अ, जैसे एक मार्केट है, सिटी है, टाउन है, हजारों आदमी, लाखों आदमी, अ, कहाँ कहाँ से आते हैं, वही मार्केट में आते हैं, रास्ते अनेक हैं, मार्केट वही है। उसी प्रकार फ्रेंड वशीकरण अनेक प्रकार से हैं, जड़ी बूटी से हैं, छीट कर है और खिला करके है, अ, सटा करके है, तो अनेक प्रकार से वशीकरण है। लेकिन आज जो हम आपको बताएंगे हल्दिया मसान, आज सुन लीजिए पहले, जो लोग ने, लोगों ने कहा कि गुरुजी मुझे haldi se Vashikaran कैसे होती है। कभी-कभी होते हैं कि, अ, मैंने एक बार बताया था आपको हल्दी के ही विषय में, उसमें उतना हल्दी के विषय में नहीं बताया था मैंने। मड़वा, जो मड़वा लोग छड़ाते हैं, शादी ब्याह होती है, वहां पे कपटी चुराना पड़ेगा, उससे भी भयानक वशीकरण होता है फ्रेंड। अब अगर पकड़ा गए तो पिटाई धरपट लगेगी, पूरा लगेगी, मतलब मेरा कहना है। तो अनेक प्रकार की क्रिया होती है फ्रेंड। आज मैं बता रहा हूँ हल्दिया, हल्दी से, क्या haldi se Vashikaran संभव है? तो फ्रेंड संभव नहीं, हंड्रेड परसेंट संभव होते हैं। देखिए एक होता है जब उबटन लगाते हैं, ठीक है, उबटन लगाते हैं, उबटन से भी, अ, क्या बोलता है, वशीकरण किया जाता है। यदि लेडीज का उबटन हो तो उससे ज्यादा वशीकरण होता है, जेंट्स का उबटन हो तो उससे थोड़ा कम वशीकरण होता है, लेकिन होता है उससे भी। लेकिन लेडीज के शरीर में जो उबटन लगाते हैं, हल्दी जो लेप करते हैं और जो नीचे गिरता है उसे अगर आप चुरा सकते हैं, वो मिलता नहीं है फ्रेंड, याद रखिएगा। लोग कहते हैं कि गुरुजी मिल गया मुझे, नहीं मिलते, उस पर बहुत आदमी का नजर होता है, ठीक है। और वहां पे एक ऐसी चीज लगा दिया जाता है, काल, काजल वगैरह दे देते हैं ताकि वो उसका जो, आ, आ, क्या बोलते हैं उसको, लकड़ी का बनाए बताते थे कोयला, वो होता, वो डाल देते हैं ताकि वो शक्ति उसका प्रभाव खत्म हो। क्योंकि बुजुर्ग आदमी सबको पता था कि हल्दी उबटन से वशीकरण होता है। तो फ्रेंड ऐसे हैं। अब है क्या, haldi se Vashikaran कैसे किया जाता है।
ये संभव है, बिल्कुल संभव है। हल्दी हर जगह मिल जाता है और वो गांठ वाली हल्दी होती है, उसी का वशीकरण आपको करना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पहले मैं बताता हूँ कि ये हल्दी से वशीकरण होता क्यों है, कैसे होता है, इसमें हल्दी में क्या है। तो कहते हैं गुरुओं ने कहा मसान तो साढ़े तीन सौ से ज्यादा है, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ आठ प्रकार के जो मसान मेन होते हैं। लोग कहते हैं बहुत पीर है, पीर तो बहुत है, लेकिन मेन तो पांच ही पीर हैं। तो उसी प्रकार जो है ना आ, मसान में भी आठ मुख्यतः मसान को माना जाता है। मसान बहुत है फ्रेंड, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आठ मसान मुख्यतः माना जाता है, जिनमें से एक हल्दिया मसान नाम है उसमें। ठीक है, नरसिंह, भूमिया, कलिया, पेलिया, तो हल्दिया, इस प्रकार का आ, मन, आ, मसान आठ मसान है फ्रेंड। ठीक है, तो उनमें से एक हल्दिया मसान है जो हल्दी में वास करता है। ठीक है फ्रेंड, हल्दिया मसान वो वो कैसा हल्दी होता है, अभी आप अचंभे हो जाएंगे फ्रेंड। हल्दी दो प्रकार के होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि घर में जो होते हैं इस हल्दी से आप वशीकरण कर लें, ये हल्दी से आप तब वशीकरण कर पाएंगे जब उबटन लगता है। ठीक है फ्रेंड, देखिए मैं खोल के बताता हूँ, ऐसा नहीं कि कुछ रख लेता हूँ, लेकिन अभी जो मैं आपको बता रहा हूँ ये हल्दी का नाम है कलिया हल्दी। काली एक हल्दी होती है, तंत्र विद्या में वो काम आते हैं। ठीक है फ्रेंड, काला हल्दी होती है, काली हल्दी। आ, समय मिला तो मैं आपको दिखाऊंगा, वैसे अभी मेरे पास उपलब्ध नहीं है, लेकिन मैं लाके आपको दिखाऊंगा। काला हल्दी इतने बड़े बड़े होते हैं, उसको पीस करके बेचा जाता है। तो वो हल्दी, वही हल्दी आपको लगेगा और उसी को आपको जागृत करना है फ्रेंड। वो हल्दी आपको पूरा उखाड़ के लाना है अमावस्या के दिन में, काली हल्दी, और उन्हीं को पूजा करना, उसमें कल हल्दिया मसान का वास होता है और वह हल्दी से वशीकरण संभव है। यानी जिस रूप से आप बताएंगे, जिस रूप से आप करेंगे, उससे होगी। ये मैं आपको मंत्र देता हूँ। डोमिन बारी हल्दीर गाछ, छेछन पहलमान देल उखाड़, फलनिक सिर देल पसार, हल्दीर हल्दी निये आसो हल्दिया मसान। दुहाई आठों मसान के। तो इस प्रकार का ये मंत्र है फ्रेंड। इनको जब आप सिद्धि करेंगे और ये मंत्र आपको बोलना पड़ेगा वहाँ पे। सिद्धि के समय में दूसरा मंत्र आती है, लेकिन यह मंत्र आपको छींटने के टाइम में आएगा, जब आप उसके ऊपर हल्दी का पेस्ट बनाएंगे या टुकड़ा करके काट लेंगे, उसके ऊपर थोड़ा सा छींटा मारेंगे तो वो होगा। तो ये इस प्रकार का आपको मैंने आज मंत्र बताया फ्रेंड। कोई भी समझ में ना आए तो आप डायरेक्ट फोन कीजिए, फोन नंबर डिस्क्रिप्शन में दे के रखा हूँ मैं। ठीक है फ्रेंड, धन्यवाद। आप लोग कहते थे गुरुजी हल्दी का वशीकरण नहीं दिया, मैंने ये भी दे दिया।